ओके हेलो गुड मॉर्निंग मैं हूं Mj और जैसे कि फ्रेंड्स आप देख रहे हो हमारे प्लांट की condition plant almost semi dormant condition में आ चुके हैं। 50-60 परसेंट जितनी डोरमेंसी हमारे PLANTS के ऊपर देखने को आपको मिल रही है। अब मैं भी आपके PLANTS के ऊपर शायद इस, इससे भी ज़्यादा डोरमेंसी हो सकती है, लेकिन मेरे जो PLANTS है वो बारिश की वजह से फुल्ली डोरमेंट नहीं हो पाए, जिसकी वजह से बहुत सारे पत्ते मेरे प्लांट के ऊपर लगे हुए हैं। तो मैं अभी ज़्यादा मेहनत अभी प्लांट के पत्ते गिराने में नहीं कर रहा, क्योंकि अब से मैं अपने प्लांट के अंदर मॉइस्चर मेंटेन कर रहा हूँ, क्योंकि हमने इसके अंदर बायो ऑर्गेनिक fertilizer डाला था। Bio organic fertilizer basically microbes होते हैं, फंगस होते हैं और बैक्टीरिया होते हैं, जिसको ज़िंदा रखने के लिए आपको मीडिया के अंदर हल्का मॉइस्चर मेंटेन रखना पड़ता है और उसकी वजह से आपके जो प्लांट के रूट सिस्टम आगे चल के बहुत अच्छे डेवलप कर सकेंगे, न्यूट्रिएंट्स अपटेक बहुत अच्छी तरह कर पाएंगे। दूसरी चीज़, हमें बायो ऑर्गेनिक fertilizer फिर से 10 दिन के बाद अप्लाई करना है। जैसे कि मैंने तेरह या तो पंद्रह अक्टूबर को मैंने अप्लाई किया था, तो मैं फिर से तेईस या तो पच्चीस अक्टूबर को फिर से अप्लाई करूंगा। सिर्फ दो बार अप्लाई करूंगा। उसके बाद सीधा हमारे जो PLANTS अगर आपको अप्लाई करना है तो नेक्स्ट मंथ मंथली एक बार आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। ये भी ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है। और उसके बाद तो हमें रेगुलरली केमिकल फर्टिलाइजेशन का यूज़ करना है, ताकि यही कोकोपीट वाले PLANTS आपके फुल फ्लैश फ्लावरिंग्स पे आ सकेंगे। अभी जैसे कि देख रहे हो, अभी जो कंडीशन है ये कंडीशन से टोटली ऑपोजिट होंगे मेरे PLANTS अराउंड थर्टी नवंबर तक। पहली दिसंबर के आसपास मैं अपने PLANTS को, आप अगर मेरे पौधे देखेंगे तो बहुत अच्छे डेवलप हो चुके होंगे, बहुत सारे पत्ते इसके ऊपर आपको लगे हुए देखने को मिलेंगे। क्योंकि मेरे यहाँ जो प्रूनिंग डेट है वो पाँच नवंबर है। पाँच नवंबर को मैं प्रूनिंग करने वाला हूँ। और ये प्रूनिंग डेट से पहले पहले हमें अपने पौधे के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें करनी है उसके ऊपर मेरी पिछली दो वीडियोस मौजूद है, जिसके अंदर सबसे पहला स्टेप मैंने आपको बताया है। वो स्टेप के अंदर मैंने आपको ये बताया है कि हमें मल्चिंग करनी है या तो ऑर्गेनिक फीडिंग करनी है रूट्स के अंदर, जिसकी वजह से आपके प्लांट के रूट्स एक्टिवेट हो सके। तो ये एक्टिवेशन का प्रोसेस हमें पहले करना है। अब प्रूनिंग के एग्जैक्टली दस दिन पहले हमें सारी तैयारी करना शुरू कर देना है। कौन-कौन सी तैयारी करना शुरू करना है वो मैं आज आपको ये वीडियो बताने वाला हूँ। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल होगी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। अगर आपकी जो प्रूनिंग डेट है वो लास्ट अक्टूबर के लास्ट वीक में है या तो नवंबर अक्टूबर के लास्ट वीक में है, तो बाद में ये वीडियो आप ज़रूर देखिए और जो स्टेप्स मैं बता रहा हूँ वो स्टेप्स आप आराम से फॉलो करिए, आपके PLANTS बहुत अच्छे आगे चल के ग्रो हो पाएंगे। तो सबसे पहली चीज़, अगर आपकी जो प्रूनिंग डेट सपोज थर्टी अक्टूबर है तो इक्कीस अक्टूबर से तो बीस अक्टूबर से आपको ये सारी चीज़ें शुरू कर देनी है।
सबसे पहली चीज़ आपको करनी है वो है पोटेशियम ह्यूमेट का एप्लीकेशन करना रूट्स के अंदर। Potassium humate basically fibre roots develop करने में प्लांट को हेल्प करता है। ये फाइबर रूट्स आपके प्लांट को न्यूट्रिएंट्स अपटेक करने में हेल्प करेगा। तो सबसे पहले फाइबर रूट्स को डेवलप करना है तो उसके लिए आप पोटेशियम ह्यूमेट अप्लाई कर सकते हो। वैसे तो दूसरी जगह पे अगर आप सुनोगे तो साथ में केमिकल FUNGICIDE भी आपको सजेस्ट करेंगे, लेकिन हमने अपने प्लांट के अंदर बायो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं, जिसकी वजह से हम केमिकल FUNGICIDE यूज़ नहीं करेंगे। अगर आप चाहते हो तो साथ में ट्राइकोडर्मा डाल सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। ट्राइकोडर्मा एक ग्राम, पोटेशियम ह्यूमेट एक ग्राम, दोनों को एक लीटर पानी में मिक्स करके आप 20 अक्टूबर को आप अपने सारे पौधों के अंदर, रूट्स के अंदर ये अप्लाई करना है। ये सारी चीज़ों मैं आपको बता रहा हूँ अगर आपकी प्रूनिंग डेट 30 अक्टूबर है। अगर आपकी प्रूनिंग डेट 25 अक्टूबर है तो 15 अक्टूबर से ये सारी चीज़ें शुरू करिए। अगर आपकी प्रूनिंग डेट 28 अक्टूबर है तो बाद में 18 तारीख से ये सारी चीज़ें शुरू करिए। तो वो हिसाब से आपको चलना है। एग्जैक्टली 10 दिन पहले आपको ये सारा प्रोसेस शुरू करना है। तो ये पहला स्टेप हो गया पोटेशियम ह्यूमेट का। अब प्रूनिंग के एग्जैक्टली आठ दिन पहले आपको दो fertilizer फिर से अप्लाई करना है। वो fertilizer है पोटेशियम ह्यूमेट प्लस बारह इकसठ। पोटेशियम ह्यूमेट एक ग्राम, बारह इकसठ एक ग्राम, दोनों को एक लीटर पानी में मिक्स कर लीजिए और अपने प्लांट के रूट्स के अंदर अप्लाई कर लीजिएगा। आपका प्लांट छोटा हो, बड़ा हो, कोई भी हो चलेगा। अगर बड़ा प्लांट हो तो मैक्सिमम डेढ़ ग्राम जितना आप अप्लाई कर सकते हो। छोटा प्लांट हो तो एक ग्राम से ज़्यादा कोई भी fertilizer अभी शुरू में अप्लाई नहीं करना है। तो छोटा प्लांट मीन्स एक से डेढ़ साल का प्लांट, बड़ा प्लांट मीन्स ढाई साल, दो साल या तो तीन साल का प्लांट। तो मैक्सिमम उसके अंदर आप डेढ़ ग्राम जितना बारह इकसठ और एक ग्राम जितना पोटेशियम ह्यूमेट मिक्स करके अप्लाई कर सकते हो रूट्स के अंदर। प्रूनिंग के एग्जैक्टली छः दिन पहले, प्रूनिंग के एग्जैक्टली छः दिन पहले आप दूसरा एक fertilizer अप्लाई कर सकते हो जिसका नाम है जीरो बावन चौंतीस। जीरो बावन चौंतीस आपके प्लांट के रूट्स को विग्रस बनाने में हेल्प करेगा, एक्टिव करेगा, रूट्स को मजबूत करेगा, जिसकी वजह से वो fertilizer अपने अंदर ले पाएगा, न्यूट्रिएंट्स अपटेक कर पाएगा। तो जीरो बावन चौंतीस जो मैंने डोज बताया वही सेम डोज, यानी कि एक ग्राम या तो डेढ़ ग्राम। बड़ा प्लांट डेढ़ ग्राम, छोटा प्लांट एक ग्राम, साथ में पोटेशियम ह्यूमेट एक ग्राम पोटेशियम ह्यूमेट लीजिए और एक से डेढ़ ग्राम जितना जीरो बावन चौंतीस लीजिए, एक लीटर पानी में अच्छी तरह मिक्स करिए और बाद में आप अपने प्लांट के रूट्स के अंदर इसको अप्लाई करिए। आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा, मैंने दो बार ये, तीन बार ये, तीसरी बार हमारा पोटेशियम ह्यूमेट गया। पोटेशियम ह्यूमेट बहुत बढ़िया fertilizer है अगर आप अपने प्लांट के रूट्स के अंदर अप्लाई कर रहे हो तो। अब प्रूनिंग के एग्जैक्टली चार दिन पहले ये सारी चीज़ें आप नोट कर लीजिए। मैंने वैसे वीडियो में ये सारा आपको बताया हुआ है। तो PRUNING के एग्जैक्टली चार दिन पहले आपको अप्लाई करना है पोटेशियम ह्यूमेट प्लस तेरह चालीस तेरह। अब पोटेशियम ह्यूमेट हमें एक ग्राम लेना है, तेरह चालीस तेरह वो सेम एक से डेढ़ ग्राम जितना अप्लाई करना है। अब अब बहुत सारे लोगों के पास तेरह चालीस तेरह नहीं रहेगा, तो ऐसे में कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है हमें। तो आप सीधा बारह इकसठ भी यूज़ कर सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। तो आप बारह इकसठ ले लीजिए अगर तेरह चालीस तेरह नहीं है तो फिर से बारह इकसठ का आप एप्लीकेशन कर सकते हो। लेकिन अगर आपके पास तेरह चालीस तेरह अवेलेबल है तो बाद में तेरह चालीस तेरह आप अप्लाई कर सकते हो। अब PRUNING के एग्जैक्टली तीन दिन पहले, जी हाँ, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको नोट करनी है और फुल सीज़न आपको ये चीज़ अप्लाई करनी है अपने रोजेस के अंदर, ताकि फुल सीज़न आपके रोजेस अच्छे खासे फ्लावरिंग्स दे पाए। अब सुनिए, PRUNING के एग्जैक्टली तीन दिन पहले हमें अप्लाई करना है एसिडिक वाटर। जी हाँ, एसिडिक वाटर बाद में आपको फुल सीज़न हफ्ते में एक बार या तो दो बार आपको अपने पौधे के अंदर अप्लाई करना ही करना है। एसिडिक वाटर रोजेस को पसंद होते हैं, एसिडिक वाटर से रोजेस हमेशा एक्टिव रहेंगे, इसके ऊपर से नोड्स डेवलप होते रहेंगे, फ्लावरिंग्स आपके बहुत खूबसूरत आएंगे, लेकिन उसके साथ क्लाइमेट का भी सपोर्ट होना ज़रूरी है। लेकिन एसिडिक मीडिया आपके प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब कोकोपीट ऑलरेडी एक एसिडिक मीडिया है, तो हमें ज़्यादा उसको एसिडिक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई भी मीडिया अगर ओवर हो जाता है एसिडिक में तो बाद में वो प्लांट को नुकसान करेगा। तो यहाँ पे मैं आपको सिंपल डोज बता देता हूँ। दस लीटर जितना आप नॉर्मल पानी लीजिए, दस लीटर नॉर्मल पानी में आप सिर्फ पाँच एम एल जितना विनेगर अप्लाई करिए, यानी कि मिक्स कर लीजिए, और हफ्ते में एक बार ये एसिडिक वाटर आप अपने रोजेस के मीडिया के अंदर अप्लाई कीजिए। ये without fail full season apply करना होगा टिल मार्च या तो अप्रैल महीना, जब तक आपके यहाँ समर शुरू नहीं होते। ये चीज़ मैं बार बार नहीं दोहराऊंगा अपनी आने वाली वीडियोस में, ये आपको समझ ही लेना है कि एसिडिक वाटर रोज़ की ज़रूरत है विंटर सीजन में, तो आप फुल विंटर्स इसको अप्लाई ज़रूर करिए हफ्ते में एक बार, या तो अगर आपका CINDER मीडिया है तो हफ्ते में दो बार अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कोकोपीट मीडिया ऑलरेडी एक हल्का सा एसिडिक मीडिया होता है, तो हफ्ते में एक बार आप कोई भी विनेगर, हफ्ते में एक बार आप विनेगर वाला पानी ज़रूर अप्लाई कीजिए अपने कोकोपीट वाले मीडिया में। फाइनली आ जाएगी PRUNING डेट। जो भी आपकी PRUNING डेट होगी वो PRUNING डेट के दिन आपको अपने पौधे के ऊपर PRUNING करनी ज़रूरी है। कैसे PRUNING करनी है उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। ये वीडियो में बेसिकली हमें क्या-क्या करना है वो मैंने बताया है। अब एक और चीज़ ध्यान रखिए कि जिस दिन आप PRUNING करने वाले होते हो उससे एक दिन पहले पानी देना बंद कर लीजिएगा, क्योंकि जिस दिन अगर आप PRUNING करने वाले होते हो तब आपके प्लांट का मीडिया हल्का सा ड्राई रहना चाहिए। प्लांट को पानी की थोड़ी सी कमी रहनी चाहिए। एकदम ही फुल ड्राई मत करिएगा, जिसकी वजह से रूट सारे ड्राई आउट हो जाए, ऐसा नहीं करना है। सिर्फ अपर सरफेस इसका हल्का सा ड्राई रहे, वो हिसाब से ड्राई रहना चाहिए। तो एक दिन पहले पानी देना बंद कर लीजिए और बाद में दूसरे दिन आइए। अच्छी तरह क्लाइमेट ओपन होना चाहिए, बारिश नहीं होनी चाहिए, क्लाइमेट ड्राई होना चाहिए और ऐसे में आप अपने प्लांट के ऊपर PRUNING करिए। PRUNING के ठीक बाद आप अपने प्लांट के ऊपर FUNGICIDE का स्प्रे जरूर करिए। FUNGICIDE का स्प्रे करना बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है PRUNING के बाद, क्योंकि जो भी हम PRUNING या तो कटिंग करते हैं उसके ऊपर फंगस लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसीलिए PRUNING के बाद FUNGICIDE का एप्लीकेशन करिए। एक ग्राम जितना रेडोमिल गोल्ड ले लीजिए, एक लीटर पानी में मिक्स करके आप स्प्रे कर लीजिए एग्जैक्टली PRUNING के बाद। अब ये सारा प्रोसेस हमने कर लिया, लेकिन अगर हमारे प्लांट के ऊपर इतने सारे पत्ते लगे हुए हैं, आपने सोचा कि भाई इतने सारे पत्ते लगे हुए हैंगे तो बाद में हम इसको उतारें कैसे, तो सबसे पहली चीज़ आपको करनी है, यानी कि जब भी आप अपने प्लांट के ऊपर PRUNING करने वाले होते हो उसके 10 दिन पहले या तो 12-13 दिन पहले आप अपने प्लांट के ऊपर इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना बिल्कुल मत भूलिए। आप कोई भी अच्छा इंसेक्टिसाइड ले लीजिए, एमिडाक्लोप्रिड ले लीजिए या तो रोगॉल ले लीजिए, उसको एक लीटर पानी में मिक्स करिए, एक ग्राम एक एम एल एक लीटर पानी में मिक्स कर लीजिए और अच्छी तरह स्प्रे कर लीजिए पूरे प्लांट के ऊपर। प्लांट के ऊपर से लेके नीचे तक अच्छी तरह इसका स्प्रे होना चाहिए। ये इंसेक्टिसाइड का स्प्रे हो गया, उसके दो दिन बाद या तो एक दिन छोड़ के आप FUNGICIDE का स्प्रे कर लीजिए, अच्छी तरह FUNGICIDE का स्प्रे कर लीजिए ऊपर से नीचे। ये FUNGICIDE के स्प्रे की वजह से आपके प्लांट के ऊपर जो भी फंगस वगैरह डेवलप हुए हैं ये Dormancy के दरमियान, ये सारे फंगस खत्म हो जाएंगे, क्योंकि अब हमें अपने प्लांट को ज़्यादा डोरमेंट नहीं करना है, अब हमें अच्छे और बेटर लीव्स लेने हैं। ये PRUNING के एग्जैक्टली 10 दिन पहले की या तो 12 दिन पहले की बात हो गई। लेकिन जिस दिन आप PRUNING करते हो तो PRUNING करने के बाद आप तुरंत FUNGICIDE का एप्लीकेशन करेंगे, लेकिन उसके ठीक एक दिन छोड़ के या तो एक दो दिन छोड़ के आप फिर से एमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे करिए। ये होगा आपका PRUNING के दो दिन बाद। PRUNING के एग्जैक्टली एक दिन या तो दो दिन बाद आप एमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे करिए या तो रोगोर का स्प्रे करिए। एक एम एल लीजिए, एक लीटर पानी में मिक्स करके अच्छी तरह स्प्रे कीजिए। और ये जो स्प्रे है प्लांट के ऊपर से लेके नीचे तक अच्छी तरह करिए, क्योंकि जैसे ही आप अपने प्लांट के ऊपर PRUNING करोगे तो नए पत्ते जो निकलेंगे, नए पत्ते के ऊपर थ्रिप्स अटैक होना 100% चांसेस है। तो ये चांसेस को बिल्कुल भी आप अवॉइड करिए। ऐसे बिल्कुल भी चांसेस मत लीजिए कि भाई हमने इंसेक्टिसाइड स्किप कर लिया, ऐसा बिल्कुल भी मत करिए। और ये जो इंसेक्टिसाइड है हर तीन दिन के बाद फिर से आप रिपीट कीजिए। जैसे कि आपने PRUNING के तीन दिन बाद किया, फिर से तीन दिन के गैप के बाद फिर से एमिडाक्लोप्रिड या तो रोगोर का स्प्रे जरूर करिए। ये स्प्रे आपको तीन तीन दिन के गैप में अराउंड दो हफ्ते या तो तीन हफ्ते तक करना ही करना है। इससे आपके प्लांट के ऊपर किसी भी टाइप का पेस्ट अटैक डेवलप नहीं होगा। आप, आपको लगता है कि नहीं अभी मेरे प्लांट के ऊपर पेस्ट अटैक नहीं हुआ है, तो मे बी आप एक हफ्ते या तो दो हफ्ते तक ये कंटिन्यू कर सकते हैं, तीन हफ्ते तक जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको लगता है आपके यहाँ का जो क्लाइमेट है वो अभी भी गर्म है, क्योंकि ये जो थ्रिप्स अटैक होता है वो बेसिकली 28 डिग्रीज से लेके 32 डिग्रीज के बीच में अगर आपका दिन का टेम्परेचर रहेगा, ये टेम्परेचर में थ्रिप्स अटैक ज़्यादा एक्टिव होंगे। अगर आपके यहाँ टेम्परेचर थोड़ा सा और ठंडा होगा तो थ्रिप्स अटैक उतना ज़्यादा एक्टिव नहीं रहेगा। तो वो हिसाब से आप एमिडाक्लोप्रिड और रोगोर का स्प्रे ज़रूर कीजिएगा। अब पत्ते उतारने की जहाँ तक बात है, जिस दिन आप प्रूनिंग करते हो तो आप अपने प्लांट के ऊपर पत्ते को खींचना मत। जैसे कि ये जो पत्ता है इसको हमें ऐसे पुल आउट नहीं करना है, ऐसे हमें खींचना नहीं है। आप सीधा एक कटर ले लीजिए या तो आप अपनी कैंची से यहाँ से लीव्स को कट कीजिएगा। देखिए अगर आप जैसे पुल करते हैं तो ये जो नोड एरिया है वो डैमेज हो जाता है, बाद में उसको रिकवर करने में ही टाइम लगता है, उसके बाद आपके जो प्लांट के ऊपर नए पत्ते आएंगे तो ये ज़्यादा टाइम ले लेगा। अगर आप ऐसे कटिंग करोगे तो कटिंग करने से वो नोड एरिया बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगा और बहुत ही जल्दी आपके प्लांट के ऊपर नए फुटाव आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये भी चीज़ ध्यान रखिए, जिस दिन आप प्रूनिंग करते हो तो प्रूनिंग करने के बाद या तो प्रूनिंग करने से पहले कभी भी आप अपने प्लांट के ऊपर ये पत्ते उतार सकते हो, या तो एक दिन पहले ही आप अपने प्लांट के ऊपर से सारे पत्ते उतार दीजिए और बाद में उसके दूसरे दिन आप अपने प्लांट के ऊपर प्रूनिंग कर सकते हो। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं भूल गया, वो है वाटरिंग। वाटरिंग कैसे करनी है? जैसे कि हमने एक दिन पहले पानी देना बंद कर दिया, प्रूनिंग कर ली, प्रूनिंग के दिन हमने पानी नहीं दिया, उसके नेक्स्ट दिन आप अपने प्लांट के अंदर वाटरिंग करिए। वाटरिंग कितनी करनी है, एक सिंपल चीज़ है, आप ध्यान रखिए कि जैसे ही आपको लगता है कि आपके प्लांट के ऊपर से तो सारा पत्ता उतर चुका है, अब ऐसे में अगर आप भर के पानी देना शुरू करोगे तो प्लांट के पास एक्सेस वाटर स्टोरेज हो जाएगा। ये एक्सेस वाटर स्टोरेज आपके प्लांट के रूट्स को डैमेज कर सकता है। तो कभी भी ज़्यादा पानी मत दीजिए। जैसे ही आपको लगता है कि आपके प्लांट टोटली अभी ओपन हो चुके हैं, प्रूनिंग हो चुकी है, प्लांट को वाटर का यूटिलाइजेशन के लिए कोई भी अभी स्कोप बचा नहीं है, तो हल्का हल्का वाटरिंग कीजिए। अगर आप दिन में दो बार आते हैं लेकिन थोड़ा थोड़ा पानी दीजिए। जैसे कि हमने डोरमेंसी में 50% जितना वाटर की क्वांटिटी कर ली थी, वैसे ही 50% या तो उससे कम पानी आप देने की कोशिश कीजिए। लेकिन बहुत कम पानी भी दे दोगे तो बाद में नए फुटाव नहीं आएंगे। तो वाटर मैनेजमेंट यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मीडिया के अंदर हल्का सा मॉइस्चर बना रहना चाहिए, मीडिया सूखना नहीं चाहिए। अगर मीडिया फुल फुल्ली ड्राई आउट हो जाएगा तो आपका प्लांट उठ नहीं पाएगा। तो मीडिया को फुल्ली ड्राई आउट भी नहीं करना है। सुबह आइए, पहले नॉर्मली एक 50% या तो 40 30 40% जितना पानी दे दीजिए। फिर से दोपहर के टाइम या तो शाम के वक्त आइए, चेक करिए आपके प्लांट का मीडिया कैसा है। हल्का सा आप शावरिंग कर लीजिए और अपने प्लांट के मीडिया के ऊपर भी हल्की हल्की सी वाटरिंग कर लीजिए।
इस तरह से प्लांट के मीडिया को हल्का हल्का सा मॉइस्ट ज़रूर रखिए। शावरिंग की मैंने बात की, शावरिंग डेली कीजिए, दिन में दो बार तीन बार शावरिंग कीजिए। शावरिंग से प्लांट आपका बहुत जल्दी उठना शुरू हो जाएगा और पेस्ट अटैक होने के चांसेस भी 50 परसेंट जितने कम हो जाएंगे। तो शावरिंग ज़रूर करिए, फुल सीज़न शावरिंग करिए। विंटर्स में भी आप अपने पौधे के ऊपर शावरिंग कर सकते हैं, अनलेस आपके यहाँ विंटर्स बहुत ज़्यादा ठंडे नहीं जाते, जैसे कि 10 डिग्री से नीचे चला गया, 8 डिग्री से नीचे। मैं दिन के टेम्परेचर की बात कर रहा हूँ, दिन का टेम्परेचर अगर आपके यहाँ 10 डिग्री 12 डिग्री से नीचे चला गया तो ऐसे में अगर आप शावरिंग करोगे तो प्लांट को और ज़्यादा ठंड लग जाएगी, प्लांट फिर से डोरमेंट हो जाएगा। तो ऐसा मत कीजिएगा। मेरे यहाँ जो विंटर्स रहते हैं वो ज़्यादा ठंडे नहीं जाते, तो मैं दिन में दो बार तीन बार शावरिंग कर लेता हूँ, इससे मेरे प्लांट का टेम्परेचर मेंटेन रहता है। तो ये चीज़ आपको करनी होगी। प्रूनिंग से ही आप ये चीज़ शुरू कर लीजिए। जिस दिन आप प्रूनिंग करते हो FUNGICIDE का एप्लीकेशन कीजिए, उसके दूसरे दिन से आप अच्छी तरह शावरिंग करना शुरू कर लीजिए। तो ये कुछ ऐसी बेसिक टिप्स है। जब अगर आप जो भी अगर आप अपने प्लांट की प्रूनिंग डेट है तो वो प्रूनिंग डेट के अकॉर्डिंग ये सारा प्रोसेस आप शुरू कर लीजिए। अब ये जो मेरे PLANTS है अराउंड थर्टी नवंबर या तो फर्स्ट फर्स्ट दिसंबर से फ्लावरिंग्स देना शुरू कर लेंगे। तब तक मैं आपको जो भी मेरे प्लांट का अपडेट है वो देता रहूँगा, क्योंकि मेरी जो प्रूनिंग डेट है वो लेट है, फिफ्थ नवंबर को है। आराम से दिवाली के बाद, दिवाली को छुट्टी में मैं अपने प्लांट की सेवा करूँगा और अच्छी तरह उनकी प्रूनिंग करूँगा और इनकी केयर मैं अच्छी तरह ले पाऊँगा। तो ये एक मेरी छोटी सी वीडियो है और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी वीडियो है। अगर आप अपने प्लांट को डोरमेंट कर रहे हैं तो ये कंडीशन में कुछ ये हिसाब से ये सारा प्रोसेस फॉलो करना है। अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ तो प्लीज़ आप मुझे Telegram ग्रुप में कांटेक्ट कर सकते हो और पर्सनली कांटेक्ट करोगे जो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स और हैप्पी गार्डनिंग।